नमस्कार, इस वीडियो में हम Aloe Socotrina होम्योपैथिक दवा के लाभ, किन लक्षणों में उपयोग किया जाता है और कैसे किया जाता है, इसकी चर्चा करेंगे। वीडियो को पूरा अवश्य देखें। मैंने वीडियो में बवासीर की मुख्य दवा की भी चर्चा की है, तो आइए समझते हैं।
वीडियो शुरू करने से पहले आपसे अनुरोध है कि अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें और बेल बटन को ज़रूर दबा दें ताकि मेरा हर वीडियो आप तक पहुंच सके।
लक्षण की तरफ देखें तो सबसे पहले खाना खाने या पानी पीने के तुरंत बाद शौच का वेग धारण ना कर सकना। गुदा प्रदेश में ऐसी मांसपेशियां होती हैं जिन्हें संकोचक मांसपेशी कहते हैं। संकोचक मांसपेशी का काम मल को बाहर निकलने से रोकना है। एलो के रोगी के गुदा की संकोचक मांसपेशी शिथिल पड़ जाती है और वह खाना खाते ही या पानी पीते ही शौचालय को भागता है, शौच का वेग धारण नहीं कर सकता। प्रायः देखा गया है कि शौचालय तक पहुंचने से पहले ही शौच निकल पड़ता है और उसके कपड़े खराब हो जाते हैं। ऐसे लक्षण में आप एलो होम्योपैथिक दवा का उपयोग बिल्कुल कर सकते हैं। दूसरा लक्षण है गुदा प्रदेश में बोझ अनुभव करने के कारण उधर ध्यान अटके रहना, क्योंकि गुदा की संकोचक मांसपेशी शिथिल हो जाती है, इसलिए उस प्रदेश में जरा सा भी मल इकट्ठा होने पर रोगी का ध्यान उधर ही अटका रहता है, क्योंकि उसे डर रहता है कि कहीं मल अपने आप बाहर ना निकल पड़े। ऐसे लक्षण में भी आप एलो का उपयोग करें, लाभ मिलेगा। तीसरा लक्षण, वायु या मूत्र के साथ शौच निकल पड़ना। रोगी के पेट में जब अपान वायु का अपसरण होता है या जब वो पेशाब करने लगता है, तब पेशाब से हवा निकलने के साथ या पेशाब करते हुए शौच भी निकल पड़ता है। इन सब का कारण गुदा की संकोचक मांसपेशी की शिथिलता है और ऐसे में एलो लाभ देता है। अगला लक्षण, कठिन मल का कठिन मल का अनायास स्वयं निकल पड़ना। कभी कभी बच्चे को पता ना रहने पर भी कठिन मल अनायास बिस्तर में निकल पड़ता है। डॉक्टर नैश ने एक बालक का उल्लेख करते हुए लिखा था कि जब वे कब्ज के लिए चिकित्सा करा रहे थे, परंतु एनीमा से भी उसे थोड़ा सा ही मल निकलता था। एक दिन उन्होंने देखा कि बच्चे के बिस्तर पर शौच का लेण पड़ा हुआ है। माता से पूछने पर पता लगा कि उसे प्रायः ऐसा होता है, पता नहीं कब निकल पड़ता है। उस बच्चे को एलो की दो सौ शक्ति का दिया गया और उसका कब्ज का रोग पूरी तरह से ठीक हो गया। अर्थात लक्षण मिलने पर अगर इस दवा का उपयोग किया जाए तो संपूर्ण रोग ठीक हो जाता है।
अगला लक्षण, गाढ़ी आंव का निकल पड़ना तथा बवासीर। इसका रोगी जब शौच जाता है तो कभी-कभी शौच से पहले एक प्याला भर जेली के समान गाढ़ी आंव निकल पड़ती है। यह आंव आंत के निचले हिस्से में जमा होती रहती है। आंव निकलने के बाद गुदा में जलन होती है। ऐसे में भी आप एलो दवा का प्रयोग बिल्कुल कर सकते हैं। बवासीर, गुदा प्रदेश में भारीपन का अनुभव होना एलो के हर रोग में पाया जाता है। यह भारीपन शौच के एकत्रित हो जाने से हो सकता है, गुदा प्रदेश में आंव के इकट्ठा हो जाने से हो सकता है या बवासीर से भी हो सकता है। एलो में बवासीर के मस्से आंव से सने रहते हैं क्योंकि गुदा प्रदेश में एकत्रित आंव संकोचक पेशियों की शिथिलता के कारण बाहर रिसती रहती है और इन मस्सों को भिगोती रहती है। इस बवासीर में खुजली बहुत मचती है, इन मस्सों में सोरनेस होती है और ठंडे पानी से मस्सों को धोने से रोगी को चैन पड़ता है। एलो की प्रकृति है कि रोगी ठंड पसंद करता है और ऐसे बवासीर में एलो दवा बहुत अधिक लाभ पहुंचाती है। बवासीर के सिलसिले में एलो की तुलना ब्रोमियम और म्यूरेटिक एसिड से की जा सकती है। भेद यह है कि ब्रोमियम के मस्सों के आ, के मुख पर का सलाइवा लगाने से आराम मिलता है और म्यूरेटिक एसिड की बवासीर में ठंडी की जगह गर्म पानी से आराम मिलता है, जबकि एलो में हमने बताया है कि ठंडे पानी से आराम मिलता है। अब मैं यहाँ बवासीर के रोग की मुख्य मुख्य औषधियों की चर्चा करूंगा। नक्स वोमिका और सल्फर। प्रातः सल्फर थर्टी और सूर्यास्त के समय सोने से तीन घंटे पहले नक्स वोमिका थर्टी देने से प्रायः बवासीर रोग दूर हो जाता है। मेहनत न करना, बैठे रहना, घी तथा चटपटे पदार्थ का ज़्यादा सेवन करना और इससे अगर बवासीर हो तो नक्स वोमिका ज़्यादा फायदा करती है। पुरानी बवासीर खून रहे या ना रहे, सल्फर ज़्यादा फायदा करता है। अगला दवा एकोनाइट और तथा हेमामेलिस। बवासीर में केवल खून ही निकलने के लक्षण में एकोनाइट अथवा हेमामेलिस भी दिया जा सकता है, इससे भी लाभ प्राप्त होता है। एक्यूलस प्रायः बादी बवासीर में जहां अशुद्ध रक्त द्वारा शिराशोथ से मस्से बन जाते हैं, उनमें एक्यूलस दवा बहुत ज़्यादा उपयोगी है। कोलिनसोनिया, एक्यूलस की तरह इसमें भी ऐसा अनुभव होता है कि गुदा में तिनके चुभ रहे हैं, परंतु एक्यूलस प्रायः बादी और कोलिनसोनिया खूनी बवासीर में उपयोगी है। एक्यूलस में कब्ज उतना नहीं रहता, कोलिनसोनिया में बवासीर के साथ कब्ज रहना जरूरी है। इसमें कब्ज इतना होता है कि डॉक्टर नैस ने एक रोगी का कब्ज जो दो सप्ताह में सिर्फ एक बार पखाना जाता था, इससे दूर कर दिया था। इस कब्ज में भी बवासीर हो जाती है। ऐसे में कोलिनसोनिया दवा बहुत लाभ करती है।
म्यूरेटिक एसिड, इसमें मस्से नीले रंग के होते हैं और उनमें इतनी सोरनेस होती है कि बिस्तर की चादर का स्पर्श भी सहन नहीं होता। गर्म पानी से धोने से आराम मिलता है। हमने बताया है एलो में ठंडे पानी धोने से आराम मिलता है। आर्सेनिक, भारी जलन, ऐसा मालूम होना जैसे बवासीर के मस्सों में गर्म सुई निकल रही है, मस्से बाहर निकलना और गर्म सेक से आराम होना, ऐसे में आर्सेनिक दवा लाभ पहुंचाता है। रेटिनिया, पखाना के बाद समूचे मलद्वार में असहनीय जलन, यहाँ तक कि ढीला पखाना होने पर भी जलन होता है, मस्से बाहर आ जाते हैं, ऐसे में यह दवा लाभ देता है। उक्त लक्षणों के साथ औषधि के अन्य लक्षणों को भी मिलाकर देखने का प्रयत्न करना चाहिए, तभी सम लक्षण वाली दवा सामने आती है। केवल एक ही लक्षण पर भरोसा करना ठीक नहीं है, संपूर्ण लक्षण का आप निष्कर्ष निकालें तभी दवा का चयन करें। एलो का अगला लक्षण बता रहा हूं, डिसेंट्री में पेट में गड़गड़ाहट का शब्द होना। अगर डिसेंट्री में यह लक्षण उपस्थित हो कि पेट में गड़गड़ाहट के साथ ऐसा महसूस हो जैसे बोतल में से पानी गड़गड़ करके बाहर निकल रहा हो, तब यह एलो का विशेष लक्षण अर्थात कैरेक्टरिस्टिक सिम्टम है। पोडोफाइलम में भी गड़गड़ाहट है, परंतु उनके दस्त दोपहर से पूर्व बंद हो जाते हैं। तो एलो और पोडोफाइलम में यही अंतर है, पोडोफाइलम में दोपहर से पहले बंद हो जाते हैं, जबकि एलो में सुबह रात में कभी भी डिसेंट्री लग जाती है। बियर पीने के बाद डायरिया होना, जो लोग बियर पीने के आदी होते हैं उन्हें प्रातः डायरिया हो जाता है। ऐसे व्यक्तियों को जो भी बियर पिए परिणाम स्वरूप डायरिया हो जाए, एलो बहुत अच्छा लाभ पहुंचाता है। कभी कभी एलो लाभ ना पहुंचाए तो कैली बाइक्रोम इस अवस्था में बहुत अच्छी दवा सिद्ध होती है। डायरिया में डॉक्टर डनहम का एलो के विषय में अनुभव है, वो मैं एक बार बता रहा हूं। एक डायरिया के रोगी को जिसे कैल्केरिया, नक्सवोमिका, ब्रोनिया, आर्सेनिक आदि दिया गया, परंतु कोई लाभ ना हुआ। उसके लक्षणों को लेते हुए पता चला कि जब वह दस्त आता है तब पेट में बड़े जोर से गड़गड़ाहट होती थी। दस्त को वेग इतना प्रबल होता था कि सवेरे तीन बजे गहरी नींद से उसे उठ बैठना पड़ता था। तीन बजे से नौ बजे तक उसे चार से पांच बार पतले गड़गड़ाहट के साथ दस्त आ जाते थे। दिन या रात के समय अन्य समय दस्त नहीं आते थे। जब दस्त की हाजत होती थी तब उसे एकदम शौचालय को भागना पड़ता था। उसे ऐसा प्रतीत होता था कि वह दस्त को रोक ही नहीं सकता। गुदा के मांसपेशी में उसे ऐसी शिथिलता अनुभव होती थी कि शौच को रोकना असंभव प्रतीत होता था। उसे दस बजे एलो दो सौ शक्ति की मात्रा दी गई और उसका रोग पूरी तरह जड़ से ठीक हो गया। औषधि देने का समय वह होता है जब रोग का वेग शांत हो गया हो, क्योंकि नौ बजे के बाद उसे दस्त नहीं आते थे, इसलिए दस बजे यह औषधि दी गई थी और उसका रोग पूरी तरह से ठीक हो गया था।
एलो का अगला लक्षण, यह जिगर रोग की मुख्य दवा है। एलो जिगर के रोग की बहुत अच्छी दवा है। यह औषधि दीर्घकालिक या गहराई में जाने वाली नहीं है, इतनी गहराई में जाने वाली जितनी सल्फर है, परंतु लीवर के रोगों में यह प्रायः रोग की तीव्रता को कम कर देती है। परंतु उसके बाद इसी की अनुपूरक औषधि जैसे सल्फर, कैलीबाइक्रोम या सीपिया देने से रोग जड़ मूल से ठीक हो जाता है। एलो सल्फर की तरह तो गहर, गहरी नहीं होती है, परंतु एकोनाइट और बेलाडोना की तरह अल्पकल्पित अर्थात सॉफ्ट एक्टिंग भी नहीं होती है। यह सल्फर और एकोनाइट के बीच की दवा है। अब मैं एलो और नक्सवोमिका की तुलना कर रहा हूं। नक्सवोमिका में शौच जाने की बार बार इच्छा होती है क्योंकि आंतें शौच को एक बार में नहीं निकाल सकती। एलो में इसके विपरीत आंतें शौच को रोक ही नहीं सकती, इसलिए वह अपने आप निकल पड़ती है। नक्सवोमिका में गुदा का संकोचक मांसपेशी उत्तेजित रहती है, इसलिए बार बार थोड़ा थोड़ा शौच आता है। एलो में यह मांसपेशी शिथिल रहती है, इसलिए शौच को रोकना कठिन हो जाता है। एलो और सल्फर की तुलना कर रहा हूं। एलो तथा सल्फर में गहरा संबंध है। दोनों में प्रायः बिस्तर से उठते ही शौच के लिए भागना पड़ता है। दोनों में पैर जलते हैं क्योंकि त्वचा में गर्मी पाई जाती है। इसमें भेद यह है कि एलो का रोगी खाना खाने के बाद झट शौचालय को जाता है, सल्फर का रोगी सोने से उठते ही झट से शौचालय को दौड़ता है। अगला लक्षण, यह उष्ण प्रकृति का औषधि है। एलो के बारे में बता रहा हूं। गर्मी से रोग का बढ़ना तथा ठंड से घटना एलो औषधि का प्राकृतिक लक्षण है, जो इसके सब रोगों में पाया जाता है। रोगी ठंडे कमरे में रहना चाहता है, गर्मी और गर्म लपटें अनुभव करता है, उसकी त्वचा गर्म और शुष्क रहती है, बिस्तर में रात को कपड़ा उतार फेंकता है, सिर गर्म महसूस होता है जहां ठंडक वह रोगी चाहता है। एलो औषधि का अन्य लक्षण, जिस रोग में औषधि की अधिक मात्रा देने से औषधि के लक्षण रोग में घुल मिल गए हों, समझ ना पड़े कि ये लक्षण औषधि के हैं या रोग के, वहां एलो से उपचार करने से लक्षण स्पष्ट हो जाते हैं। नक्सवोमिका और सल्फर में भी इस दिशा में बहुत अच्छा काम करती है, उपयुक्त है। अब मैं शक्ति की पोटेंसी की बात करूंगा। गुदा रोग में प्रायः थ्री शक्ति की कुछ मात्राएं देकर इंतजार करना चाहिए और दूसरे रोगों में एलो की थर्टी या दो सौ शक्ति देने पर रोग बहुत अच्छा से ठीक हो जाता है। यह औषधि गर्म प्रकृति की है, अर्थात गर्मी से रोग में वृद्धि होती है। मैं यहाँ करीब करीब सारे लक्षण समझा चुका है चुका हूँ। की नोट के लिए मैं इनके आठ लक्षण एक बार फिर से दोहरा रहा हूँ ताकि जहन में आ जाए कि एलो कब कब देना चाहिए। सबसे पहला, खाने या पीने के तुरंत बाद शौच का वेग धारण ना कर सकना। दूसरा, गुदा प्रदेश में बोझ अनुभव करने के कारण उधर ध्यान अटके रहना। तीसरा, वायु या मूत्र के साथ शौच निकल पड़ना। चौथा, कठिन मल का स्वयं निकल पड़ना। पांचवा, गाढ़ी आंव का निकल पड़ना तथा बवासीर। छठा, डिसेंट्री में पेट में गड़गड़ाहट होना। सातवां, बियर पीने से डायरिया होना। और लास्ट आठवां, यह जिगर रोग की मुख्य दवा है।
और एक बार बताता हूँ लक्षणों में कमी कब आती है। खुली हवा में रोग में कमी आएगी, ठंड पसंद करता है रोगी और पखाने के बाद अच्छा अनुभव करता है। लक्षणों में वृद्धि, खाना खाने के बाद लक्षणों में वृद्धि होगी, गर्मी से रोग बढ़ जाती है, गर्म मौसम में रोग बढ़ती है, नम मौसम में रोग बढ़ती है, प्रातःकाल दो बजे से एक बजे तक रोग में वृद्धि होगी, सवेरे बिस्तर से उठते ही वृद्धि होगी और शौच के लिए जाना पड़ता है। मैंने करीब करीब सारे लक्षण समझा दिए हैं। इस दवा का कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है। तो अगर लक्षण मिले, संपूर्ण लक्षण मिले, तो आप निश्चिंत इस दवा का उपयोग बिल्कुल कर सकते हैं।
आशा है आपको हमारी वीडियो पसंद आई होगी। अगर समझने में परेशानी आ रही हो या आप treatment करवाना चाहते हैं या आप अपने एड्रेस पे दवा मंगवाना चाहते हैं तो मेरे WhatsApp number nine double zero six two four two six five eight पर भी आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। दवा आपको किसी भी होम्योपैथिक शॉप पर मिल जाएगा। दो दवा लेने के बीच हमेशा पंद्रह मिनट का गैप दें। खाना खाने के आधे घंटे पहले या आधे घंटे बाद ही दवा लें। कच्चा प्याज और खट्टी चीज़ों का सेवन ना करें। W S I, Reckeweg, S B L, Edel किसी भी कंपनी की दवा आप ले सकते हैं, सभी अच्छी है। धन्यवाद।